Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो यहाँ पे देखिए ये काफ़ी खूबसूरत सा एकदम ड्राई केक मैंने बनाया है कस्टमर की डिमांड पे। आज उन्हें जो था ना बिल्कुल ड्राई केक चाहिए था, ऐसे फ्रूट्स वाला। तो इसकी पूरी रेसिपी मैं आपको दिखाऊंगी। ये काफ़ी ज़्यादा स्पॉन्जी बना था, बहुत टेस्टी बना था और ये बिल्कुल ऑरेंज फ्लेवर का था। तो चले इसे शुरू करते बनाना। तो यहाँ पे देखिए एक मैंने मिक्सिंग बॉल ले लिया है और यहाँ पर मैं मैं नॉर्मल रूम टेम्परेचर में जो है ना हाफ कप जितना दूध ले लूँगी। और ये बिल्कुल गाय का दूध है, आप चाहो तो पैकेट वाला भी यूज़ कर सकते हो और जो डायरी से आता है वो भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे ये मैंने नॉर्मल ले लिया था बिल्कुल रूम टेम्परेचर में। साथ ही यहाँ पे देखिए नॉन फ्रूट वाला ये विनेगर था मेरे पास, आप कोई सा भी ब्रांड का विनेगर यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए ये मेरे पास वन जो टेबल स्पून था ना मेजरिंग कप में जो आता है, ये मैंने भर के बिल्कुल ले लिया। और इसे जो है मैं बिल्कुल दूध में डाल के अच्छे से स्पून की हेल्प से थोड़ा सा मिक्स कर दूँगी और इसे दस मिनट तक जो है ना बिल्कुल साइड पे रहने देंगे, जब तक ये बिल्कुल इसमें ना थक्के थक्के नहीं हो जाते, दही जैसे कडल्स नहीं आ जाते हैं, तब तक जो है ना हम इसे दस मिनट तक थोड़ा रेस्ट होने के लिए देंगे। तो ये देखें यहाँ पे दस मिनट हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी जो हमें थी बिल्कुल जैसी चाहिए थी, बिल्कुल ये देखें वैसी हो गई है, बिल्कुल इस तरीके से ही हमें चाहिए था। तो ये देखिए छोटे छोटे से ये थक्के जैसे दूध फट जाता है ना जिस टाइप का, ये बिल्कुल वैसे हो गया। आप चाहो तो एक टेबल स्पून इस विनेगर की जगह पे नींबू का रस भी डाल सकते हो। यहाँ पे देखिए साथ ही में मेरे पास पीसी हुई टू थर्ड कप जो है ये चीनी है। आप नॉर्मल चीनी जो आती है उसे मिक्सी ग्राइंडर में बिल्कुल अच्छे से एकदम फाइन पेस्ट बना लें और ये वाली जो चीनी है ना आप इसे यूज़ करें। तो इसे भी जो है मैं दूध वाले बैटर में बिल्कुल अच्छे से डाल दूँगी। साथ में मेरे पास है वन फोर्थ कप जो है नॉन फ्लेवर्ड बिल्कुल रिफाइंड ऑयल है, इसमें कोई भी फ्लेवर नहीं है, बिल्कुल प्लेन है ये, बिना फ्लेवर्ड का। इसे भी जो है मैं बिल्कुल डाल दूँगी और स्पून की हेल्प से इसे बिल्कुल अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे जब तक कि इसमें कोई भी लम्स ना हो। और ये दूध और जो चीनी और जो मैंने रिफाइंड ऑयल सारा कुछ डाला है ना, ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स होके एक अच्छा सा बिल्कुल बैटर बन जाए इस तरीके के एकदम स्मूथ सा। इसे हम तब तक जो है ना बिल्कुल मिक्स करते जाना है। तो ये देखिए इसे बिल्कुल मिक्स करते जाए। और फ्रेंड्स ये बिल्कुल ऑरेंज जूस में बिल्कुल बनने वाला है, तो मैं कैसे ऑरेंज जूस यूज़ करती हूँ वो भी आपको दिखाऊंगी इसे। और ये जो कस्टमर में मुझे दिया था ना इसे, इन्हें ड्राई केक ही खाना था क्योंकि इन्होंने किसी सीनियर सिटीज़न के लिए अपने जो फैमिली में जो बड़े हैं ग्रैंडफादर हैं ना उनके लिए इन्होंने ऑर्डर किया था। तो उन्होंने कहा था हमें क्रीम केक नहीं चाहिए, लेकिन सॉफ्ट सा जो है ना बिल्कुल हमें ड्राई केक चाहिए। तो आप टूटी फ्रूटी हो या कुछ भी हो आप डाल देना, लेकिन फ्लेवर जो है आप ऑरेंज कर देना। तो उसी हिसाब से जो था ना मैंने बिल्कुल प्रिपरेशन तैयार की। तो ये देखें यहाँ पे बिल्कुल मिक्सचर जो था ना हमारा ये वाला बिल्कुल बन के एकदम रेडी था। ये देखिए बिल्कुल इसमें कोई भी लम्स नहीं है, सारा कुछ जो है बिल्कुल परफेक्ट है। इस पर इसे एक बार फिर भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि जो है ना कुछ भी इसमें लम्स वगैरह ना रहे। और यहाँ पर जो जूस है वो मैं यूज़ करूँगी। तो ये देखिए ये वाला मेरे पास रॉ ऑरेंज का जूस है, आप कोई सा भी ब्रांड का ले सकते हो। मेरे पास ये अवेलेबल था तो मैंने ये ले लिया। तो ये भी जो है मैं बाद में यूज़ करूँगी और आपको दिखाऊँगी कि कैसे यूज़ करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने छन्नी ले ली है जिसे हम स्टेनर कहते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे वन कप जो है ना मैदा ले लिया है।
ताकि जो है इसे बिल्कुल अच्छे से हम छान सकें। और साथ ही में यहाँ पर मैंने जो है ना वन फोर्थ टी स्पून जितना, ये देखिए ये बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा ले लिया है, बिल्कुल सबसे छोटा वाला जो टीस्पून होता है ना वो वाला। और साथ में मैंने यहाँ पर देखिए हाफ टी स्पून जो है ना बेकिंग पाउडर ले लिया है, इसे भी हम साथ में डाल देंगे और इसे जो है बिल्कुल अच्छे से हम मिक्स करेंगे ताकि जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं ना सारे के सारे दूसरे वाले बॉल में जो है बिल्कुल ट्रांसफ़र हो जाए और जो इसमें बिल्कुल भी जाना कुछ भी दानेदार ना रह जाए, ऐसा ये बिल्कुल अच्छे से स्टेन होके जाए और एयर बबल्स इसमें अच्छे से बने, जालीदार बने। और फ्रेंड्स हम विनेगर इसलिए यूज़ करते हैं ताकि केक का जो भारीपन होता है ना, हैवीनेस होता है, वो काफ़ी हल्का हो जाता है। बिल्कुल विनेगर डालने से सॉफ्ट होता है और केक जो है बिल्कुल फ्लफ़ी होता है। जब ये केक बेक होके डायरेक्ट ओवन से निकलेगा तो मैं आपको दिखाऊंगी कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। तो इसे देखिए, बल्कि छोटा वाला विस्क ले लिया था मैंने, विस्क की हेल्प से जो है ना इसे बिल्कुल एक ही साइड पे मैं जेंटली जो है ना बिल्कुल मिक्स करती जाऊंगी। अगर हम राइट साइड पे कर रहे हैं तो राइट साइड पे इस प्रोसेस को करें, अगर आप लेफ़्ट साइड पे कर रहे हैं तो अगर आप लेफ़्ट साइड से ही इस प्रोसेस को करें, लेकिन एक ही साइड पे इसे करें और जेंटली करें बिल्कुल। तो इस तरीके से देखिए इसे मैं बिल्कुल अच्छे से जो है ना मिक्स करती जाऊँगी। जो मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और सच में आपके कमेंट से मुझे बहुत मोटिवेशन मिल रही है। बिल्कुल ऐसे ही मोटिवेट करते जाए। चैनल बिल्कुल नया है, नया नया केक की आइडियाज़ और रेसिपीज़ के लिए इस तरीके ही चैनल को सपोर्ट और प्यार देते रहे। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही फ्री है, तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऐसे ही प्यार दें। तो ये देखिए बैटर को बिल्कुल अच्छे से जो है ना हमने बिल्कुल मिक्स कर लिया। इस तरीके से फ्लोई कंसिस्टेंसी हो गई थी। साथ में यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा ऑरेंज जूस जो था ना इस तरीके से डाला, तो इसे भी जो है बिल्कुल मिक्स करते जाएंगे। तो इसे हमें ज़्यादा नहीं डालना है, यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून जितना ही डाला है। आप चाहो तो एक टेबल स्पून और थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर के लिए इसे डाल सकते हो। ये जो मैंने ऑरेंज जूस यूज़ किया है ना फ्रेंड, इसका फ्लेवर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच जितना ही यूज़ किया। आप चाहो तो थोड़ा सा और यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। तो ये देखिए साथ ही मेरे पास यहाँ पर सिक्स इंच का जो है ना केक टिन है, ये फ्लैट वाला। तो इसमें जो है हम आधा बैटर पहले पोर करेंगे। तो ये देखें यहाँ पे मैंने जो पैचमेंट पेपर था यानी कि बटर पेपर था वो मैंने लगा दिया और यहाँ पर हाफ जो बैटर था ये मैं पहले पोर कर दूँगी यहाँ पर, ये देखें। और इसे जो है ना बिल्कुल अच्छे से हम टैप कर लेंगे ताकि बिल्कुल इक्वल हो जाए और एयर बबल्स जो भी है ना वो बिल्कुल कुछ भी ना रहे इसमें। और इस स्टेज पे देखिए ये मेरे पास टूटी फ्रूटी थी, तो इसका टेस्ट सबको ही पसंद आता है फ्रेंड्स। तो इस स्टेज पे मैं यहाँ पे डालूंगी और आप भी इसी तरीके से डालें और इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें सेम तरीके से। सच में आपको रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलेंगे। और किन्हीं के बहुत जन होते हैं ना जो डस्टिंग करते हैं ड्राई फ्रूट्स को या टूटी फ्रूटी को, उसके बाद मैदे के साथ डस्ट करते हैं फिर डालते हैं कि कहीं वो बैठ ना जाए। लेकिन अगर आप इस तरीके से डालोगे ना डेफिनेटली मैं बोलती हूँ कि बहुत अच्छी लुक भी आएगी, टेस्ट भी आएगा और कहीं पर भी टूटी फ्रूटी या ड्राई फ्रूट्स जो है ना बिल्कुल भी नहीं बैठेंगे। आप इस तरीके से और इतनी ही कंसिस्टेंसी रखें बिल्कुल बैटर की, और जो प्रोसेस है जिस तरीके से मैंने बताया बिल्कुल वैसे ही करें। केक जो है ना काफ़ी फ्लफ़ी सॉफ्ट लाइटेड एकदम बनेगा।
बिल्कुल भी वेटेड नहीं रहेगा और कुछ भी मैदे का कच्चापन नहीं आएगा। तो ये देखिए लास्ट वाला जो बैटर था वो भी मैंने पूरा पोर कर दिया और इसके ऊपर जितनी भी मेरे पास ये टूटी फ्रूटी बची थी, जितनी मुझे चाहिए थी, मैंने बिल्कुल उतनी ही इसके ऊपर भी स्प्रेड कर दी है इस तरीके से। और ओवन को मैंने पहले से ही दस मिनट के लिए प्री हीटेड रख दिया था। इसे मैं पैंतीस मिनट के लिए बेक करूँगी एक सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड पे। और हमेशा याद रखिए बिल्कुल प्री हीटेड ओवन में ही इसे बेक करें। तो चलिए baking के लिए रखते हैं। यहाँ पे baking जो थी वो हमारी हो गई थी। डायरेक्ट हम ये देखिए ओवन से इसे हमने निकाल दिया है। इसकी लुक देखिए फ्रेंड्स, ऊपर से कितना अच्छा ब्राउन हुआ है और अंदर से भी आपको देख के पता चल रहा होगा कि ये जो केक है ना काफ़ी ज़्यादा जालीदार बना है बिल्कुल। तो इस तरीके से इसे हम ढक देंगे ताकि जो है ना ये और अच्छे से ठंडा हो जाए, सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि अभी केक जो है काफ़ी ज़्यादा गर्म है। तो यहाँ पे टाइम होना हो गया था आधे घंटे से ज़्यादा, केक बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया था। इसे जो है अब हम बिल्कुल डीमोल्ड कर लेंगे। डीमोल्ड करके जो है ना इसे हम, जैसे मैं रैप करती हूँ, रैप करके इसे बस केक वाले बॉक्स में मैं बिल्कुल जो है ना पैक करके दे दूँगी कस्टमर को। तो ये देखिए यहाँ पे डीमोल्ड करके भी मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट है। इसकी स्लाइस मैं नहीं कट कर सकती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि कस्टमर को देना था बिल्कुल हाँ बिल्कुल, तो इसीलिए जो है ना मैं आपको ऐसे ही दिखाऊंगी। और मैंने अपने कस्टमर को कहा था कि आप जो है ना इसकी एक स्लाइस की पिक्चर हमें मेरे साथ शेयर करें ताकि मुझे पता चले कि अंदर से जो केक है कैसा बेक हुआ। और जब मैं उन्हों उन्हों केक दिया और उन्होंने खाया, सच में बहुत तारीफ़ मिली और उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आया। कहीं से भी उन्हें कुछ भी ड्राई नहीं लगा, कुछ भी हार्ड नहीं लगा, बहुत ज़्यादा टेस्ट भी एंड लुक भी उन्हें काफ़ी अच्छा लगा। और उन्होंने कहा क्रीम से ज़्यादा तो हम यही केक अब प्रेफर करेंगे कि हम यही केक ऑर्डर करें। और इस केक को जो है ना मैंने थ्री हंड्रेड में ही बिल्कुल उन्हें दिया, उससे ज़्यादा मैंने इसका प्राइस नहीं लिया। तो ये देखिए बटर पेपर जो था ना ये मैं पूरा निकाल रही हूँ। और केक आप देखें कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, आप देख रहे हो ना, बिल्कुल आप प्रीमिक्स वाला एकदम भूल जाओगे, इतना ज़्यादा सॉफ्ट एंड लाइट वेटेड बनाना कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। और इसे जो है ना ये देखिए इसमें काफ़ी सारी ये देखिए क्रैक्स जो आए ना, इससे भी पता चल रहा है कि बहुत सॉफ्ट है। ये देखिए बहुत ज़्यादा लाइट वेटेड है। तो ये देखिए इस तरीके से जो है ना इसे मैंने बनाया। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर बताएं। Thanks for watching.